एकदशी वर्थ पारन एकदशी के वर्थ को समाप्थ करने को पारन कहते हैं एकदशी वर्थ के अगले दिन सुर्योध्यों के बाद पारन किया जाता है एकदशी वर्थ का पारन द्वादशी तिथी समाप्थ होने से पहले करना अतियावशक है यदि द्वादशी तिथी सुर्योद्य से पहले समाप्थ हो गई हो तो एकदशी वर्थ का पारण सुर्योद्य के बाद ही होता है द्वादशी तिथी के भीतर पारण नय करना पाप करने के समान होता है एकदशी वर्थ का पारण हरीवासर के दोरान भी नहीं करना चाहिए जो शरधालू वर्थ कर रहे हैं उन्हें वर्थ तोड़ने से पहले हरीवासर समाप्त होने की परतिक्षा करने चाहिए हरीवासर द्वादशी तिथी की पहली एक चोथाई अब्धी है वर्थ तोड़ने के लिए सबसी उप्यूक्त समय प्रात्यकाल होता है वर्थ करने वाल शरधालू को मध्यान के दोरान वर्थ तोड़ने से बचना चाहिए कुछ कारणों की वज़े से अगर कोई प्रात्यकाल पारण करने में सक्षम नहीं है तो उसे मध्यान के समय पारन करना चाहिए कभी-कभी एकादशी वर्थ लगातार दो दिनों के लिए होता है जब एकादशी वर्थ दो दिन होता है तब समार्थ परिवारजनों को पहले दिन एकादशी वर्थ करना चाहिए और दूसरे दिन वाली एकादशी को दूजी एकादशी कहते हैं सन्यासियों, विद्वाओं और मोक्ष प्राप्ति के इच्छिक्षिरदालूओं को दूजी एकादशी के दिन वर्त करना चाहिए जब जब एकादशी वर्त दो दिन होता है, तब तब दूदि एज एकादशी और वैशनव एकादशी एक ही दिन होती है भगवान विश्णु का प्यार और सने के उच्छुक परमभक्तों को दोनों दिन एकादशी का वर्त करने की सला दी जाती है द्वादशी के दिन ब्रहामन को पहले भोजन कराना चाहिए जो ऐसा करने में असमर्थ हो तो ब्रहामन भोजन के निमित कच्चा समान सीधा मंदिर में या सुपातर ब्रहामन को थाली सजा कर देना चाहिए एकादशी के वर्त करने वाले मनुश्य यदि सब इन यमों का पालन कर सके तो वह वर्त उन्हें पूरन फलदाई सिध होगा